विज्ञान में भी हर अगली पीढ़ी में कुछ न कुछ, कुछ न कुछ परिष्कार किया जाता है, पिछले सिद्धांतों को सुधारा जाता है, क्योंकि विज्ञान की प्रक्रिया तीन माध्यमों से चलती है: ऑब्जर्वेशन, एक्सपेरिमेंटेशन, कैलकुलेशन। लेकिन परिणामता क्या होता है? हर अगली पीढ़ी में विज्ञान प्रगति करता है, अगली कुछ बात बताता है, पिछली बात को बदलता है। न्यूटन ने कुछ कहा, उसको आइंस्टाइन ने बदल दिया, आइंस्टाइन ने कुछ कहा, डॉक्टर नार्लीकर ने कुछ बदल दिया, ऐसे चलते ही रहता है। लेकिन अध्यात्म में जो एक बार कह दिया गया, परा प्रज्ञा से, ऋतंभरा प्रज्ञा से जो कुछ एक बार देख लिया गया और कह दिया गया, उसमें कभी भी परिवर्तन करने की आवश्यकता नहीं होती। ऑब्जर्वेशन, एक्सपेरिमेंटेशन, कैलकुलेशन से विज्ञान चलता है, अध्यात्म केवल एक से चलता है, मेडिटेशन। धीमहि, मैं कहता आंख न देखी। It's called extra sensory perception, अतीन्द्रिय प्रत्यक्ष कहते हैं उसको। हमारे संतों ने, सूरदास जी महाराज ने भी साक्षात कृष्ण की लीला अपने अंतश्चक्षुओं से देखी देखी और गाए। भगवान वेदव्यास जी महाराज ने भगवान कृष्ण की लीलाएं देखी और लिखी। इसलिए इस ग्रंथ में कहीं भूल होगी ऐसी आशंका मन में मत लाना। भगवान वेदव्यास जी महाराज ने लिखते लिखते एक ऐसे लिख दिया, आपके ध्यान में नहीं आता है तो यही समझना चाहिए कि अभी हमारी बुद्धि में वो पक्वता नहीं है कि हम इसको समझ सकें। ग्रंथ में गड़बड़ नहीं। इन भारतीय सिद्धांतों को जानो।